दोस्तों, भूत पिशाच के बारे में तो आप वाकिफ होंगे, जानते होंगे। पिशाच का वर्णन तो हनुमान चालीसे में भी आता है। भूत पिशाच निकट नहीं आवे, महावीर जब नाम सुनावे। पिशाच काफी शक्तिशाली होते हैं, ये काली दुनिया के मालिक होते हैं। अगर कहीं इनकी छाया किसी पर पड़ जाए तो उनके जिस्म का पूरा खून सूख जाता है, शरीर जवाब दे देता है, बिछौने पे से उठने की हिम्मत नहीं होती है। ये मौत के काफी करीब पहुंच जाते हैं। अगर सही समय पर कोई सही तांत्रिक ना मिले, कोई सही झाड़ फूक ना मिले तो मौत निश्चित होती है। दोस्तों, आज हम आपको एक जिद्दी पिशाच की कहानी सुनाने जा रहे हैं। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया लाल वाला बटन दबाएं। फ्री हैं, पैसे नहीं लगते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। दोस्तों, एक ज्वाइंट फैमिली थी, तीन भाई साथ में रहा करते थे। तीनों का कामकाज तो अलग था, परिवार साथ में रहता था। बड़ा भाई शादी नहीं किए थे, बिगर शादीशुदा थे। छोटे और मंझले ने शादी कर ली थी। बड़ा भाई थोड़ा नेता किस्म का था, थोड़ा गुंडा किस्म का आदमी था। वह काफी बदमाश था, गांव में उसका खूब चलता था। गांव में लोग उससे डरते थे। गांव में तो क्या, घर में भी लोग उससे डरते थे। जब तक वो घर में हो कोई चू लफ्ज तक नहीं बोलता था। जब वो घर से बाहर हो तो सब लोग खुश रहते थे। गुंडे बदमाश से उनकी अच्छी खासी दोस्ती थी, इसीलिए घर में सब लोग डरते थे और गांव में भी लोग डरते थे। वह कई कई महीनों तक, कई कई दिनों तक घर से बाहर रहा करता था। ऐसा ही एक दिन आया, बड़ा भाई घर छोड़कर कहीं चला गया था। एक दो महीने से उसका अता पता नहीं था। इसी बीच छोटे भाई की पत्नी बीमार पड़ गई। इतनी बीमार पड़ गई कि उसे बिछाने से उठने की हिम्मत नहीं हो रही थी। उसका जिस्म का सारा खून सूख चुका था, आंखें पथरा गई थी। घर वाले काफी परेशान थे। उसे बड़े अस्पताल में ले जाया गया, पर बड़े डॉक्टर भी उसका कुछ नहीं कर सके। धीरे धीरे उसकी मौत हो गई। कुछ दिनों बाद छोटा भाई भी बीमार रहने लगा। बड़े मंझले भाई को लगा कि हो सकता है पत्नी का सदमा लगा हो, वियोग है, इसीलिए बीमार रह रहा है, इसलिए वह कुछ कर नहीं सका। कुछ दिन बाद छोटे भाई की हसर काफी खराब हो गई और बिछौने से उठने तक की हिम्मत नहीं थी। जिस्म वैसा ही पीला पड़ गया जैसे शरीर में खून ही ना हो। जिस्म सूख चुका था, आंखें पथरा गई थी। ऐसा लग रहा था जैसे अब मौत तब मौत निश्चित है। उसी समय उसी गांव में एक अघोरी बाबा आए हुए थे। सबने मंझले भाई से कहा कि तुम एक काम करो, उस अघोरी बाबा को अपने घर पर लेकर आओ। हो सकता है कि अगर कुछ हो तुम्हारे घर पर तो वो तुम्हारे घर को ठीक कर देंगे। मंझले भाई दौड़ते दौड़ते अघोरी बाबा के पास गया और उनके चरणों में गिर गया और अघोरी बाबा से विनती की कि कृपया अघोरी बाबा आप हमारे घर चलिए, हमारे घर में बहुत समस्याएं हैं।
अघोरी बाबा उसके साथ उसके घर चल दिए। घर पहुंचने के बाद अघोरी बाबा पूरे घर में घूमने लगे और भभूति छींटने लगे। भभूति छींटते छींटते छोटे भाई के पास पहुंचे। छोटे भाई को देखकर उन्हें थोड़ा सा विचित्र अनुभव हुआ। छोटे भाई के शरीर पर उन्होंने दो हड्डियां निकालकर पूरे जिस्म पर घुमाना शुरू कर दिया। घुमाते घुमाते रुक गए और छोटे भाई से कहा, तुमने घोर पाप किया है। मंझला भाई सकपका गया और उसने पूछा, बाबा इसने ऐसा क्या पाप किया? अघोरी बाबा ने कहा, मैं तुम्हें कुछ नहीं बताऊंगा, मैं इसे ठीक कर दूंगा, पर तुम इससे ठीक हो जाने के बाद इससे जरूर पूछ लेना कि इसने क्या पाप किया है और उसका पश्चाताप अवश्य करवाना। अघोरी बाबा ने अपने झोले से एक नरमुंड निकाला और छोटे भाई के ऊपर घुमाने लगे। घुमाते घुमाते मंत्र बुदबुदा रहे थे और पिशाच को कह रहे थे कि तुम इसमें समा जाओ। पिशाच जब उसमें समा गया तो अघोरी बाबा ने मंझले भाई से कहा कि अब तुम्हारा भाई ठीक है, एक बुरा पिशाच, जिद्दी पिशाच तुम्हारे भाई के जिस्म को अपने काबू में कर लिया था। तुम्हारी इस भाई की जो पत्नी है उसकी भी मौत पिशाच के कारण ही हुई थी, लेकिन अब ठीक है, दोनों की आत्माएं अब मुक्त हो चुकी है। तुम्हारी छोटे भाई की पत्नी की भी आत्मा को हमने अपने काबू में कर लिया है और इस पिशाच को भी अपने साथ लेकर जा रहा हूं। तुम अपने छोटे भाई से इसका जरूर पश्चाताप करवा लेना। कुछ दिन बाद छोटा भाई पूरी तरह से स्वस्थ हो गया। तब मंझले भाई ने पूछा कि तुमने ऐसा क्या पाप किया था? तब छोटे भाई ने कहा कि बड़े भैया हमारे पत्नी के ऊपर बुरी नजर रखते थे, वो उनके साथ कभी-कभी छेड़खानी कर दिया करते थे, इससे मैं काफी परेशान था, इसीलिए मैंने एक योजना बनाई, उनके ही दोस्तों के साथ मिलकर उनकी मौत का साजिश रच दिया और एक दिन उनके दोस्तों ने उन्हें एक घाटी में बुलाया। मैं भी वहां पहले से मौजूद था। बड़े भाई को मारकर मैंने उसके टुकड़े किए और टुकड़े करने के बाद नदी में बहा दिया। मंझले भाई ने कहा, तुम्हें यह नहीं करना चाहिए था, तुम्हें हमें बताना चाहिए था। ठीक है, तुमने किया तो कम से कम इसका क्रियाक्रम अवश्य करवा देना चाहिए था। तुम्हें पता था कि बड़े भाई बहुत जिद्दी हैं और बुरे किस्म के इंसान हैं, तो बुरे किस्म का जो इंसान होता है उसकी आत्मा सदा भटकती है और बुरे लोक में जाती है, पिशाच लोक में जाती है, तो तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था। फिर छोटे और मंझले भाई ने पूरे विधिगत पंडितों को बुलाकर अपने बड़े भाई का क्रियाक्रम करवाया, उसका पिंडदान करवाया तब जाकर उसको मुक्ति मिली। दोस्तों, कहानी कैसी लगी आप जरूर एक बार हमें कमेंट करके बताइएगा, लाइक करिएगा, वीडियो को शेयर करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मैं हर दिन एक नई वीडियो लाने की कोशिश करता हूं और हर दिन मैं एक नई कहानी, एक अच्छी कहानी बनाने की कोशिश करता हूं कि आपको एक अच्छी कहानी मिले और फ्रेश कहानी मिले। सुनी सुनाई कहानी मैं आपको नहीं बताना चाहता हूं, इसलिए थोड़ा सा वक्त हमें लग जाता है। आप इसे जितना शेयर करेंगे, जितना वीडियो को देखेंगे, जितना शेयर करेंगे, जितना लाइक करेंगे, उतनी जल्दी जल्दी मैं वीडियो और उतनी अच्छी वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा, उतनी अच्छी कहानी लाने की कोशिश करूंगा। तब तक के लिए हमें आज्ञा दें, धन्यवाद।